हाँ तो बात कर लीजिए भाई, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले Lite Version Apps के बारे में, ऐसे ये होते क्या हैं और आपको इन्हें क्यों यूज करना चाहिए। इसमें आपको मस्ट रिकमेंडेड करूंगा कि आप जहां तक हो सके Lite Version Apps का यूज कीजिए। तो क्या है इसके बारे में आज हम डिटेल से बात करने वाले हैं, तो चलिए फिर आरंभ करते हैं। बात कीजिए भाई, अगर इस टाइम पे आप ये वीडियो वॉच कर रहे हो, ठीक है, और आपके फ़ोन में स-, जो कौन सा ऐप है जो सबसे ज़्यादा एमबी खा रहा है, आप सिंपली स्टोरेज में जाके सेटिंग में जाके सर्च देख सकते हो ऐप्स में कि भाई कौन सा ऐप कितना ज़्यादा आपकी स्टोरेज ले रहा है, और उसमें सबसे ज़्यादा होगा स्टोरेज प्लस रैम, वो है फेसबुक। यस, फेसबुक लगभग सत्तर पचहत्तर एम बी का आता है, अगर आप उसे डालते हो तो भाई वो कभी-कभी तो पाँच सौ छः सौ कभी एक जी बी तक पहुंच जाता है। यस, और उसी का बात कीजिए, अगर जो सत्तर पचहत्तर एम बी का आ रहा है उसी के बदले आपको कुछ के बी या पाँच दस एम बी में वही सेम फीचर देखने को मिल जाए, वही सब कुछ देखने को मिल जाए, तो क्या आप उसे यूज़ नहीं करना चाहोगे? हाँ, बात कीजिए फेसबुक की तरफ से ऑफिशियल फेसबुक की तरफ से facebook lite ऐप आता है, जिसके लगभग दस एम बी के आसपास होगी शायद, वो भाई उतने में भाई सिंपल आपको पूरा फेसबुक जैसा ही रहेगा। जो आप फेसबुक पे करते हो वो आप lite पे कर सकोगे। प्लस मैं आपको एक बताऊँ फन फैक्ट, फेसबुक पे आप डायरेक्ट मैसेज नहीं कर सकते, उसके लिए मैसेंजर ऐप डाउनलोड करना पड़ता है। लेकिन facebook lite पे, facebook lite पे आप वो भी कर सकते हो, प्लस मैसेज भी भेज सकते हो, मतलब मैसेंजर का भी कोई झंझट नहीं। हालांकि भाई मैसेंजर Lite Version का ऐप भी आता है। तो जैसे कि बात की जाए क्या होता है कि पहले के समय में क्या, अब तो धीरे धीरे स्मार्टफोन जो है स्मार्ट होते जा रहे हैं, ज़्यादा स्पेसिफिकेशंस आते जा रहे हैं, प्रोसेसर अच्छा खासा हो गया, रैम, इंटरनल स्टोरेज सब कुछ बढ़ चुका है। लेकिन भाई अब पहले क्या होता था, स्टार्टिंग में मुश्किल से दो जी बी रैम, तीन जी बी रैम, एक जी, एक एक जी बी रैम तक आता था, तो उसमें फ़ोन बहुत ज़्यादा हैंग किया जाता था। इसके लिए सेम ऐप रहेगा लेकिन उसको थोड़ा Lite Version, lite मतलब होता है हल्का वर्जन, हल्का होता है, तो हल्का वर्जन में उसे ला दिया जाता है, जिसमें एम बी कम होती है, आपका डेटा भी कम कंज्यूम करेगा, आपकी स्टोरेज भी कम कंज्यूम करेगी, जिससे आपको मतलब उतना बेहतरीन एक्सपीरियंस तो नहीं मिलेगा लेकिन वैसा आपका काम भी हो जाएगा। जैसे बात कीजिए ये सारे Lite Version के, जैसे कि बात की instagram का भी instagram lite करके आता है, हालांकि अब तक व्हाट्सअप का नहीं आता है। फिर बहुत सारे ऐप्स होते हैं जिनका Lite Version का ऐप आता है। अगर आपके फ़ोन में रैम कम है, स्टोरेज कम है, तो सिंपली आप प्ले स्टोर पर जाइए और जो भी आपको ऐप चाहिए उसका Lite Version सर्च कर लीजिए। बस सिंपली जैसे आप Lite Version सर्च करोगे आपको शो हो जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर लीजिए। हाँ, अगर आपके फ़ोन में स्टोरेज प्रोसेसर कम या फिर अगर आपके पास में ज़्यादा भी है तो कि भाई मेरा फ़ोन अच्छा ही चलता रहे, कोई दिक्कत नहीं, लॉन्ग टाइम तक चले, लॉन्ग लास्टिंग चले, तो सिंपली आप Lite Version Apps का जरूर यूज़ कीजिए। मैं आपको जरूर रिकमेंडेड करूँगा कि भाई फेसबुक जो है भाई बैटरी भी सबसे ज़्यादा लेता है। हाँ, बात कीजिए रैम, स्टोरेज, डेटा, बैटरी, भाई चारों चीज़ जो सबसे ज़्यादा होता है स्मार्टफोन का वो है फेसबुक। और फेसबुक भाई आज के समय में लगभग सबको यूज़ करता है। तो आपको रिकमेंडेड करूंगा कि आप Lite Version वाला जरूर ऐप यूज़ कीजिए, इससे आपके फ़ोन की बैटरी भी कम कंज्यूम होगी। जैसे अभी आप वीडियो वॉच कर रहे हो, अगर आप फेसबुक यूज़ करो उसके बाद Lite Version ऐप यूज़ कीजिए और आप खुद ही देखोगे कि बैटरी में आपको थोड़ा कुछ अंतर देखने को मिल जाएगा, आपको फ़ोन पहले से ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। के बदले में आपको पता है कि भाई बहुत सारे ऐप्स के Lite Version ऐप आते हैं जिनका आप यूज़ कर रहे हो, उनका सिंपली प्ले स्टोर जाके आप Lite Version ऐप जरूर डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए गाइस, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ऐसे और एक्साइटिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।